नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, मेरे चैनल में आप सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है। आज की हिंदी कक्षा में मैं आपको स्वर अक्षर ए लिखना सिखाऊंगी। ऐ से ऐनक, ऐ से ऐनक। इससे पिछली कक्षा में मैंने आपको ए से एड़ी लिखना सिखाया था। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। तो चलिए बच्चों, ए अक्षर लिखना सीखने से पहले हम ए अक्षर से शुरू होने वाले कुछ शब्द पढ़ेंगे। तो चलिए बच्चों, हम ए अक्षर से शुरू होने वाले कुछ शब्द पढ़ लेते हैं।
ऐ से एंबुलेंस,
ऐ से ऐलान, ऐ से ऐनक, ऐ से ऐरावत, ऐ से एडवोकेट। तो बच्चों, हमने सभी शब्दों को पढ़ लिया है। अब मैं आपको ए अक्षर लिखना सिखा रही हूँ। जिस प्रकार से ए अक्षर को लिखने के दो तरीके हैं, उसी प्रकार ए लिखने के भी दो तरीके हैं।
तो आप अच्छे से ध्यान दें।
आप इन दोनों तरीकों में से कोई भी एक तरीका अपनाकर ए से ऐनक अक्षर को लिख सकते हैं। तो आज हम इन दोनों तरीकों को सीखेंगे। सबसे पहले तरीके से लिखने के लिए आपको आधी खड़ी रेखा खींचनी होगी। इस खड़ी रेखा को आपने दोनों लाइन में पूरी सटानी नहीं है नीचे तक, ठीक है, आपको आधी ही खींचनी है। उसके बाद आपको उसी खड़ी रेखा से एक स्लैंटिंग लाइन ड्रॉ करनी है। उसके बाद आपको बगल से एक और स्लैंटिंग लाइन ड्रॉ करनी है। उसके बाद आप ऊपर स्लीपिंग लाइन खींच दें, उसके ऊपर एक स्लैंटिंग लाइन बनाएं और उसमें हाफ सर्कल करें। इस तरह से आप ऐसे ऐनक अक्षर को लिख पाएंगे। अब मैं आपको दूसरा तरीका दिखा रही हूँ। इसके लिए सबसे पहले आप दो बनाएं, पीछे हाफ कर्व, फिर ऊपर स्लैंटिंग लाइन और उसमें एक छोटा सा हाफ कर्व। इस तरह से यह हमारा ए अक्षर हो जाता है। फिर से मैं आपको दिखा देती हूँ, जो हमारा पहला तरीका है ए अक्षर लिखने का, उसके लिए आपको पहले आधी खड़ी रेखा खींचनी है, फिर स्लैंटिंग लाइन, फिर से एक स्लैंटिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, ऊपर एक स्लैंटिंग लाइन और उसमें एक हाफ कर्व। इस तरह से हो गया ऐसे ऐनक। दूसरे तरीके के लिए पहले दो बनाएं, उसके बाद पीछे से कर्व करें, हाफ कर्व, फिर स्लीपिंग लाइन, ऊपर एक स्लैंटिंग लाइन और उसमें एक हाफ कर्व। ये हो गया ऐसे ऐनक। इन दोनों ही तरीकों से आप जो है ऐसे ऐनक अक्षर को लिख सकते हैं। दोनों ही तरीके सही हैं। आपको जो भी तरीका आसान लगता है आप उसी तरीके से उसे लिखने का प्रयास करें।
यहाँ पर मैं आपको फिर से दिखा दे रही हूँ। तो ये हमने पहले तरीके से ए लिखा, उसके बाद यहाँ फिर से मैं दूसरे तरीके से ए लिख रही हूँ। दो बनाए, पीछे हाफ कर्व, ऊपर एक स्लैंटिंग लाइन, उसमें हाफ कर्व और स्लीपिंग लाइन। तो इस तरह से आप बार-बार लिखकर प्रैक्टिस करें ऐसे ऐनक अक्षर लिखने की। बच्चों को और भी अच्छे से अभ्यास कराने के लिए यहाँ पर मैंने कुछ वर्कशीट्स बनाए हैं। सबसे पहला वर्कशीट है स्वर अक्षर ए लिखो। मैंने यहाँ पर ऐसे ऐरावत बनाया है और उसमें उसके अंदर और उसके बाहर रेखाएं दी हैं जिसमें बच्चे ए अक्षर को लिखने का अभ्यास करेंगे। दूसरी वर्कशीट में स्वर अक्षर ए ढूंढकर उस पर गोला लगाना है। बच्चे इनमें से ए अक्षर ढूंढेंगे और उस पर गोला लगाएंगे। तीसरे वर्कशीट में ए अक्षर से शुरू होने वाले चित्रों को ए अक्षर के साथ जोड़ें। यहाँ मैंने ए अक्षर बनाया है और कुछ चित्र बनाए हैं। जो भी चित्र ए अक्षर से शुरू होते हैं बच्चों को उसके साथ उस चित्र को मिलाना है। इस वर्कशीट्स का अगर आपको PDF चाहिए तो उसका भी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। PDF बिल्कुल ही फ्री है। आपको जस्ट मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज करना है और फिर आपको PDF जो है वो मिल जाएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, यूज़फुल हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.